हमने दर्शकों को बताना चाहती हूँ के प्रधान मंत्री ओफिशिल टाइम के हिसाब से शायद वाइट हाउस पहुच चुके हैं पिछले 30 सेकिंड में उनको वहाँ पहुचना था ऐसा हमें बताया जा रहा है लेकिन क्योंके सेक्यूरिटी कौर्डन की वज़ा से मीडिया को थोड़ा दूर रखा गया है हम विजूल्स ले लेंगे वाशिंग्टन से जो लॉन्स हैं वाइट हाउस के सामने जहां हमारे सहयोगी सुशांत सिना जी खड़े हैं तो थोड़ी देर में हमें वो वाइट हाउस नजर आ रहा है आपको अपने स्क्रीन्स पर और सुशांत सुशांत जी के पास चलती हूँ आप मुझे सुन पा रही हैं जी बिलकुल नाविका अब अब प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का काफिला यहां पर पहुच रहा है उसकी तस्वीर आप देख रही होंगी यह वाइट हाउस थे सीधी तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं टाइम्स नाव नव भारत पर प्रधान मंत्री का काफिला अब जो बाइडन से मुलकात करने के लिए आपर पहुचा हो जो दूसरी गाड़ी आप देख रही है जो अभी क्रॉस कर रही है वो उसमें नरेंद्र मोदी मौजूद है तो ये तस्वीरें टाइम्स नाव नव भारत पर आप देख रहे हैं एक्स्क्लूजिव तस्वीरें प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी वाइट हाउस पहुच गए हैं उस एतियास एक मुलाकात के लिए जो प्रधान मंत्री मोदी और राश्रुपती जो बाइडन की बीच होने हैं पहली मुलाकात बतौर राश्रुपती जो बाइडन की भारतिय प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के साथ और यहाँ पर लोग जो हैं वो खड़े होकर अपने अपने कैमरा से जो एक जलक दिख जाए नरेंदर मोदी जी की उनके काफिले की उसको रिकॉर्ड कर रहे हैं मोबाइल से यहाँ पर लगातार निकली हुई है और हर कोई बस एक जलक पा लेना चाहता है कि नरेंदर मोदी अगर यह तस्वीर गोपाल आप दिखाएं लोगों का जो उत्सा है यह यह भी थोड़ा में आपको दिखाना चाहता हूं नाविका जी अगर तस्वीर आप देखेंगे पीम वहाँ पहुंच चुके हैं गाड़ियां अब अंदर चली गई है वाइट हाउस के और प्रधान दूर से मोबाइल में आये मोदी जी मोदी जी नहीं दिखे लेकिन उनकी एक जलक पाने के लिए हजारों आदमी यहां पे खड़े हैं क्योंकि वह एक सपना था कि मोदी जी को एक बार देखे मिले अनफॉर्चुनेटली वह प्रोडोकल की हिसाप से सिक्यूरिटी की प्लस उनका एक स्लोगन है सबका साथ सबका विकास जो आतला किसी ने नहीं बोलाता जितनी भी कम्विनिटी जी पर तस्वीरे हैं प्रदान मंत्री मोदी जी अपनी गाड़ी से उत्रे हैं और वाइट हाउस के अंदर दाखिल हो गए हैं गाड़ी पोर्च पर आई और वह अर अमेरिकन डेलिगेशन अभी जैशंकर जी हमारे फॉरन मिनिस्टर अम्बासडर तु यू एस तरंजीत सिंग जी हर्श रिंगला जी पूरी डेलिगेशन अमरीकी और भारतिये डेलिगेशन अब शामिल हो रही हैं अंदर और अब दर्वाजा वाइट हाउस का बंद हो गया है और मीटिंग कहा जाता है मीटिंग is underway the door has closed सारी डेलिगेशन अंदर चली गई है प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी के साथ जैशंकर जी थे फॉरन मिनिस्टर और हर्श रिंगला जी फॉरन सेकरेटरी तरंजीत सिंग संदू अम्बासडर तु उनाइट स्टेट सारे एक साथ शामिल थे वापस चलते हैं सुशान के पास और सुशान